दोस्तों डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय कोमा समीक्षाधीन वर्ष में ग्रामीण विकास कार्यक्रमों को और कारगर तथा सुदृढ़ बनाया गया। स्टॉप। मंत्रालय के कार्यक्रमों में दूरगामी प्रभाव वाले कई तरह के सुधार करने की पहल की गई। स्टॉप। इन सभी सुधारों में मंत्रालय से संबंधित दो मुख्य मुद्दे हैं ठोस जल संभरण विकास नीति के जरिए ग्रामीण विकास कार्यक्रमों को स्थायित्व प्रदान करना और इन कार्यक्रमों में लोगों की अधिक से अधिक भागीदारी सुनिश्चित करना। स्टॉप। ये नए कदम ऐतिहासिक तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम कोमा उन्नीस सौ बानवे की पृष्ठभूमि में उठाए गए थे, जिनका उद्देश्य पंचायती राज संस्थाओं को शक्तियां प्रदान करना तथा ग्राम पंचायतों के स्तर तक सही मायनों में विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया को सुनिश्चित करना है। स्टॉप। अब पहले से कहीं अधिक इस बात को महसूस किया जा रहा है कि ग्रामीण गरीबी के दलदल में फंसी हुई काफ़ी अधिक ग्रामीण जनता को इसके चंगुल से छुड़ाने के लिए यह आवश्यक है कि हम ग्रामीण विकास के कार्यक्रमों में अधिक लोगों को शामिल करें। स्टॉप। दसवीं योजना दस्तावेज के आमुख में इस मौलिक मुद्दे का संक्षेप में उल्लेख किया गया है कि विकास कार्यों के लिए विकास की ओर ताकते रहने तथा उस पर पूरी तरह से निर्भर रहने की प्रवृत्ति बढ़ती जा रही है, जिसे बदलना होगा। स्टॉप। विकास की प्रक्रिया में लोगों को पूरी तरह से भाग लेना चाहिए और सरकार को उसमें सहयोग करना चाहिए। स्टॉप। लोगों की ज़रूरतों और निचले स्तर पर योजना बनाने में उनकी भागीदारी को मंत्रालय के एजेंडा में शामिल किया गया है। स्टॉप। इससे कार्यक्रमों की आयोजना तैयार करने हेतु ऊपर के स्तर से नीचे की ओर पहले से चली आ रही पद्धति में निश्चित रूप से परिवर्तन आया है और यह लोगों कोमा स्वैच्छिक एजेंसियों और सरकार का सहयोग लेने की प्रक्रिया से संभव हुआ है। स्टॉप। कार्यक्रमों में नई पहल के परिणाम स्वरूप लोगों के दृष्टिकोण में परिवर्तन हुआ है और यदि यह प्रयास इसी गति से आगे जारी रहा तो इससे निकट भविष्य में विकास की प्रक्रिया में उल्लेखनीय परिवर्तन आ सकता है। स्टॉप पैरा।
इसी पृष्ठभूमि में वर्ष 2000-2001 में मंत्रालय की उपलब्धियों को देखा जाना चाहिए। स्टॉप मजदूरी कॉमा रोजगार तथा ऋण से जुड़े स्वरोजगार कार्यक्रम गरीबी निवारण के कार्यक्रम हैं कॉमा जिन्हें रोजगार मंत्रालय द्वारा किए जाने वाले काम की कार्यसूची में प्राथमिकता दी जाती रही है। स्टॉप गांवों में कम उत्पादकता और अल्प रोजगार सहित बेरोजगारी की समस्या से विशेष रूप से जुड़ी हुई अपनाई गई नीति ग्रामीण गरीबों पर तीव्रता से सीधा प्रहार करने की रही है। स्टॉप लक्ष्य यह है कि इस शताब्दी के अंत तक जरूरतमंद लोगों को पूरा रोजगार उपलब्ध कराया जाए। स्टॉप ग्रामीण विकास की योजनाओं का प्रमुख उद्देश्य गरीबी को कम करना है। स्टॉप इसके लिए केंद्रीय योजना आवंटन में तीन वर्षों के दौरान उत्तरोत्तर बढ़ोतरी की गई है। स्टॉप ग्रामीण विकास मंत्रालय के लिए 2001-2002 में 7010 करोड़ रुपए का परिव्यय रखा गया है, जो कि देश में ऐतिहासिक तथा अधिक आवंटन है। स्टॉप पैरा महोदय कॉमा बढ़ाई गई इस धनराशि से ग्रामीण विकास के लिए सरकार की इस चिंता और इच्छा शक्ति का पता चलता है कि वह आर्थिक उदारीकरण की प्रक्रिया के जरिए और बिचौलियों के द्वारा उत्पन्न हर संभावित प्रतिकूल परिस्थिति से बचने के लिए बाजार ढांचे में सुधार लाकर ग्रामीण गरीबों को सुरक्षा प्रदान करना चाहती है। स्टॉप मंत्रालय के कार्यक्रमों में इतना अधिक निवेश पहले कभी नहीं किया गया है कॉमा इससे वास्तव में ग्रामीण गरीबों को प्रभावी सुरक्षा मिलेगी। स्टॉप बड़े पैमाने पर बेरोजगारी और अल्प रोजगार की समस्या से निपटने के लिए नई नई नीतियां तथा कार्यक्रम तैयार किए गए हैं। स्टॉप इन कार्यक्रमों का ध्यान विशेष तौर पर विशिष्ट पिछड़े क्षेत्रों और कृषि मजदूरों कॉमा मुक्त बंधुआ मजदूरों कॉमा छोटे और सीमांत किसानों कॉमा कारीगरों कॉमा अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों आदि जैसे उपेक्षित वर्गों के विकास पर किया गया है। स्टॉप संक्षेप में इन कार्यक्रमों का उद्देश्य गरीबी की प्रचंडता को कम करना तथा उसका उन्मूलन करना है। स्टॉप जवाहर रोजगार योजना एकमात्र सबसे बड़ा रोजगार कार्यक्रम है। स्टॉप इसके अलावा गहन जवाहर रोजगार योजना उन अत्यधिक पिछड़े 120 जिलों में शुरू की गई है कॉमा जहां बेरोजगारी और अल्प रोजगार की समस्या काफ़ी अधिक है कॉमा जहां लोग रोजगार की तलाश में अन्य स्थानों पर पलायन कर जाते हैं कॉमा और जहां प्राकृतिक संसाधनों की काफ़ी कमी है। स्टॉप। जवाहर रोजगार योजना और गहन जवाहर रोजगार योजना से लगभग एक हज़ार सैंतीस मिलियन श्रम दिनों का रोजगार पैदा होने की संभावना है, जिसके लिए केंद्र का अंश तीन हज़ार आठ सौ पचपन करोड़ रुपए है। स्टॉप। इसी प्रकार सुनिश्चित रोजगार योजना गरीबों को खेती के खाली मौसम के दौरान सौ दिनों का सुनिश्चित रोजगार उपलब्ध कराने की दृष्टि से अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू की गई थी। स्टॉप। इसने ग्रामीण क्षेत्रों में अपना स्थान बना लिया है और वहां इसका बेरोजगारी और अल्प रोजगार की समस्या को हल करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम के रूप में काफ़ी स्वागत किया गया है। स्टॉप पैरा। इस योजना के अंतर्गत एक करोड़ से अधिक लोगों को पंजीकृत किया गया है, जो कि देश के पिछड़े और कम साधन वाले खंडों में निर्धनतम लोगों को रोजगार की सुरक्षा तथा खाद्य उपलब्ध कराने के लिए एक महत्वपूर्ण तथा मुख्य माध्यम है। स्टॉप। शुरू में यह योजना सूखाग्रस्त कॉमा मरुस्थली कॉमा आदिवासी और पहाड़ी क्षेत्रों के सत्रह सौ अठहत्तर पिछड़े इलाकों में शुरू की गई थी, जहां पुनर्गठित सार्वजनिक वितरण प्रणाली लागू की गई है। स्टॉप। इस वर्ष से इस योजना को और चार सौ नौ पिछड़े खंडों में लागू किया गया है। स्टॉप। इस योजना से लोगों को मजदूरी कॉमा रोजगार के लिए बहुत बड़ा आश्वासन मिला है और उन्हें रोजगार के लिए एक नई दिशा प्राप्त हुई है। स्टॉप। यह योजना गति पकड़ रही है और चालू वर्ष के दौरान बारह सौ करोड़ रुपए के केंद्रीय परिव्यय से लगभग दो सौ मिलियन श्रम दिनों का रोजगार सृजित होने की संभावना है। स्टॉप। ग्रामीण गरीबों के सबसे कमजोर वर्गों को मकान उपलब्ध कराना न केवल उनकी बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति करना है, बल्कि इससे उन्हें स्थायित्व मिलता है तथा एक सामाजिक स्तर उपलब्ध होता है। स्टॉप।